हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, हम अपने पशुओं को M-Ceft Injection किस रोग में लगाते हैं, कब कब यूज करते हैं, इसकी एमआरपी कितना है, इसका डोज कितना है, सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों यह है हमारे हाथ में हाथ में M-Ceft, जो कि एलएमबी कंपनी द्वारा निर्माणित किया गया है। दोस्तों जो इसका साल्ट होता है Ceftizoxime Injection आईपी पच्चीस सौ एम जी का होता है। दोस्तों यह इंजेक्शन केवल पशुओं में यूज किया जाता है, जो कि M-Ceft नाम से आते हैं। दोस्तों बहुत सारे नामों से आते हैं, लेकिन दोस्तों जो एलएमबी कंपनी का M-Ceft नाम से जो मेडिसिन आती है वह काफ़ी अच्छी, काफ़ी ब्रांड मेडिसिन मानी जाती है। साथ ही साथ इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हो हमने इस गाय में अभी इंजेक्शन का यूज किया है। दोस्तों इस इंजेक्शन का असर 48 घंटे तक कंटिन्यू रहता है। या इस M-Ceft को लगाने के बाद आप 48 घंटे तक किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट नहीं किया जाता है। इसका रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन है। दोस्तों यह आप मुख्य रूप से Mastitis यानी जब पशुओं में थनैला हो जाए, यानी पशुओं के udder और teat में स्वेलिंग आ जाती है, साथ ही साथ पशु का जो udder होता है उसमें आप देखेंगे तो स्वेलिंग के साथ साथ जो दूध का कलर होता है वह कलर चेंज होता हो जाता है। कभी दूध का दही जैसा निकलने लगता है, दूध की जगह पानी आने लगता है। साथ ही साथ कभी-कभी ऐसा देखा होगा दूध पीला हो जाता है, दूध का जगह खून निकलने लगता है। अगर आपके भी पशुओं में इस प्रकार से किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप देख सकते हो इसका udder पूरी तरह से सूज गया है, जिसमें हम यह M-Ceft का यूज इस गाय में किए हैं। तो उसके साथ साथ दोस्तों हमने इसमें बिस्प्रे स्प्रे का यूज किया है, यानी जो थनों की सूजन है वह काफ़ी ज़्यादा सूजन है, काफ़ी Hard सूजन आ गई है, इसलिए हम इस पर बिस्प्रे स्प्रे भी यूज करते हैं। आप देख सकते हो किस प्रकार से इसका दूध निकालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन दूध अच्छे से निकल नहीं पा रहा है, दूध सही नहीं दे रही है गाय। तो दोस्तों आप भी अपने पशुओं में अगर Mastitis यानी थनैला हो जाए तो अब आप अपने पशुओं में M-Ceft Injection का यूज कर सकते हैं। यूज कैसे करना है सबसे पहले यह मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों इसका यूज हमेशा आईवी करना है। आईवी का मतलब होता है पशु के आप मांस में इस इंजेक्शन को नहीं लगा सकते हो और सबकट यानी चमड़ी में भी नहीं लगा सकते हो। इसका यूज आपके पशु में आईवी यानी पशु के नस में करनी होती है। तो आपको डिस्ट्री वाटर इस पाउडर के साथ मिलाकर अच्छे से घोल करना है। घोल करने के बाद आपको पशु के नस में आपको इंजेक्शन का यूज करना है। तो दोस्तों इसकी एमआरपी भी आपने इस वीडियो में सात सौ पच्चीस रुपये देख लिए होंगे। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।